हलो दोस्तो मेरा नाम है डॉक्टर बगलुक मार्टिवाली और मैं आज आप सभी के बीच में आने वाले समय में सबसे हाई स्किल्स क्या है और किस पे हम ज़्यादा से ज़्यादा अगर काम करते हैं तो हमें पैसा अधिक से अधिक कमा सकते हैं इस पे चर्चा करने जा रहा ह उसमें मेरा पहला अगर आज का वो पहला पॉइंट होगा हो सकता है कि माय आगे भी इस पे चर्चा करूं मेरा पहला पॉइंट होगा कि हम इस स्किल्स के बारे में जानने से पहले ये जान लें कि अगर ये चीज आ गया तो दुनिया में आप सबसे पहले और सबसे ज़्य जादा अमीर हो सकते हैं इस पार्टिकुलर विडियो में हम सभी चर्चा करेंगे कि हमें सेल्स कैसे करनी चाहिए इसको एसस बोलते हैं सेलिंग स्किल्स अगर आप बेचने की कलासिक गये तो आप दुनिया में हर जगा पे आप बहुत ही उपर जाने के लिए दिन प्रती दिन आप बहत्रीन से बहत्रीन वर्क करते हैं अगर सेलिंग स्किल्स हम सुबस से साम तक अगर देखें तो दुनिया में हर इंसान बेच रहा है आज मान के सलिए कि आपने एक फोटो डाला उस पे आप देख रहे हैं कि बेचना नहीं आपको आप उस पे देखते हैं कि अतना लाइक आया कितने कॉमेंट्स आये मैं छोटी सी चीज की चर्चा कर रहा हूं अगर एक ये स्किल्स आपको आ गई तो मैं ये वादा करता हूं कि हो सक्टा है कि आपको इससे भी अधिक और इससे भी बहुत बहत्रीन से बहत्रीन हम किसी दुकांदार के पास आते हैं अपने 80% की खरदारी अगर करते हैं तो किसी परीचे वालों के पास में ही खरदारी करते हैं पूरे दिन की खरदारी में देखें तो अच्छे से अच्छे जितने भी दुनिया में आपने CEO गरा रेंके लोगों को देखा होगा या कम्पनी के मालिक गरा जिसके CEO बोलते हैं CEO लेबल के लोग जितने भी होते हैं Cells उन्हें बेहतरीन से बेहतरीन करने आता है उसी की वज़ा से आज जहां देखे वो हाई लेबल पे हैं और CEO जितने CEO ही नहीं आप बोलते हैं कि मेरे पास कुछ भी नहीं है मैं कैसे करूँ यह जहां है जिस लेबल पे हैं आप वहीं से सुरू कीजिए जो आता है उसको बेचना चालू कर दीजिए जो आता है आपको सेल्स यह नहीं है कि सेल्स आप एक पार्टिकुलर चीज़ पहीं कर सकते हैं आप सेल्स बहुत ही उम्दा कस्म के अज बड़े आदमी की चर्चा करता हूं माल जी मोधी जी और मोधी जी क्या कर रहे हैं अपने बीज़े नहीं बोल रहा हूं अपने को सेल करते हैं अपने को उन्होंने ब्रांड बनाया उठके कहां से चाय वाले के माध्यम से उन्होंने उठके आया है लेकिन आज परधान मंत्री ले बोल और परधान मंत्री ही नहीं कल मैंने जो देखा है राष्टपती का भी चुना में जितना Jannin कि राश्ठ्र-पति कभि चुना में उनका बहत्रीन से बहत्रीन भूमिका थी साध हम भी जानते होंगे को मैं चाहरो nggak Yap ज्रूद करना चाहता हूं कि आप जितना ज्रूरी हो सके जितने हो सके जहां पे हैं वहीं से शेल चालू कर दीजिए बस अगर शेल चालू कर देंगे तो आपका पार्टिकुलर बहतरीन से बहतरीन हो जाएगा चलिए एक सब्द होता है आइस ब्रेकिंग एक दिन मैं इस कहानी के माध्यम से में बता रहा हूँ एक दिन एक कमपनी का मेटिंग था और कमपनी की मेटिंग की वज़ा से एक बंदा मुझे मेरे ही नियर बाउट सहर में मिल गया और उसने बोला कि उससे मेरी परिचे नहीं थी उसने बातों बातों में ही मुझसे बात की और बोला कि ये कंपनी से हमाये और इस कंपनी का ट्रेनिंग है और इस कंपनी के ट्रेनिंग में आपको आनी है मैंने बोला ठीक है भाई आनी है आये जाये जाएगा या हुआ कि उसने मुझे लालच दिया कि अगर ये काम आप कर लेंगे न तो आप यहां से यहां चल जाएंगे तो वो धन्धा क्या था मैं 80% बता रहा हूं दुनिया में 80% लोग अगर जुड़े हैं जो भी कमपनी जु उसमें भी सेल्स करना था और सेल्स करने के लिए उसने मुझे नेटवर्क कमपनी थी और उसने इन्वाइट किया कि भईया कल आप सेल्स है अगर आप आज आएंगे तो आपका बेहतरीन से बेहतरीन आपके ज़ंदगी बन जाएगी आपके उसने क्या किया मुझे मैं कि भाई मेरी कंपनी में आप आजाए और आके देखिए मेरी कंपनी में बहतरीन से बहतरीन वरकार्स हैं और तो उस ब्रांड की कंपनी ने मुझे चर्चा ही करके मुझे बताया गया है कि भाईया ये सेल्स है इसको आप खरी दियेगा इतना दिन चलेगा इतना इतना इस लेबल का है इसमें इतना कोटन युक्त है बहतरीन से बहतरीन नॉलेज के लिए धन्यवाद नमस्कार इतनी मेरे वीडियो को लाइक, सेयर, सस्क्राइब और कॉमेंट्स किजिए